So guys welcome back to our YouTube channel Always Winner. बात करेंगे इस मैच के बारे में जो कि लंका प्रीमियर लीग का एलिमिनेटर मैच खेला जाएगा Colombo Striker versus Kandy Falcon के बीच। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हमारा जो वीडियो होता है ये small league plus mega league का वीडियो होता है, तो स्मॉल लीग की टीम बनाएंगे, साथ ही साथ दोस्तों मेगा लीग की वन सी आर वाली टीम बनाने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों ये जानना है कि स्मॉल लीग में हमें इन्वेस्टमेंट कितना करना चाहिए। तो इन्वेस्टमेंट के लिए मैच काफ़ी ज़्यादा गलत होगा, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। इन्वेस्टमेंट दोस्तों आपको मीडियम करना है, साथ ही साथ दोस्तों आपको हेड टू हेड और थ्री मेंबर्स में प्ले करना है, फोर मेंबर्स में प्ले नहीं करना है। जो हमारे भाई मेगा लीग प्ले करना चाहते हैं उनसे कहना चाहता हूँ इस मैच में मेगा लीग की आपको छः से लेकर दस टीम बनानी है, बीस टीम बनाने के चक्कर में नहीं पड़ना है। छः से लेकर दस टीम बनाओगे तो आपका रैंक इंप्रूव होगा। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको मेगा लीग की वन सी आर वाली टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखिए मेगा लीग की छः टीम मैं डेली आपको प्रोवाइड करता हूँ Telegram Channel पर, और दोस्तों यही हमारे Telegram Channel चेक कर सकते हैं। इसी Telegram Channel पर मैं आपको मेगा लीग की छः टीम डेली प्रोवाइड करता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी मैंने आपको छः टीम प्रोवाइड की है, तो आपको किसी भी फेक चैनल पे ज्वाइन नहीं होना है, इसी Telegram Channel पे ज्वाइन होना है। लिंक आपको फर्स्ट comment और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और ये बताना चाहता हूँ कि सर्च करोगे तो हमारा चैनल नहीं मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके दोस्तों आप हमारे Telegram Channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन की, तो वेन्यू होगा दोस्तों कोलंबो का। टाइमिंग की बात करेंगे साढ़े सात बजे मैच स्टार्ट होगा, आपको सात बजे ऑन रहना होगा। पिच रिपोर्ट वैसे देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरे हिसाब से दोस्तों लगता है कि पिच जो होगी, पिच रिपोर्ट जो होगी वो फाइनल पिच रिपोर्ट आपको पता चलेगी, Telegram Channel पे आ जाएगी। तो फाइनल पिच रिपोर्ट पे ही दोस्तों हमें डिपेंड रहना पड़ेगा। अदरवाइज दोस्तों लास्ट के कुछ मैचेस के रिकॉर्ड की बात करेंगे तो इस पिच का एवरेज स्कोर है एक सौ पचास से लेकर एक सौ साठ। एक मैच ऐसा हुआ था जहाँ पे दो सौ बाईस का स्कोर बनाया था, जो कि थर्ड मैच था, बट I think मुझे लगता है कि एक सौ पचास से लेकर एक सौ साठ के बीच में पूरी टीम ऑल आउट हो सकती है। जो भी टीम पहले टॉस विन करेगी बॉलिंग करने का डिसीजन ले सकती है। सेकंड इनिंग में बैट्समैन को थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलता है। पेसर से स्पिनर की बात करेंगे तो पेसर को थर्टी सिक्स विकेट और स्पिनर को थर्टी वन विकेट मिले, तो कहीं ना कहीं दोस्तों पेसर को ज़्यादा सपोर्ट मिल सकता है। लेकिन अगर देखा जाए तो डब्ल्यू हसरंगा जैसे स्पिनर काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव इस पिच पे हो सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे आगे में, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, आपको पता चलेगा कोलंबो स्ट्राइकर के पास विजय सुंदरा है, पाथिराना है, बी फर्नांडो और दोस्तों यहाँ पे शदाब खान, ये इनके चार मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉलर जो दोस्तों पूरे ओवर कंप्लीट करेंगे। और साथ ही साथ डी वेले लगे तीसरा परेरा है दोस्तों दो दो ओवर कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे आगे में कैंडी फैल्कन की, तो यहाँ पे दोस्तों मोहम्मद हसनैन है, सी डी सिल्वा है, कुछ कामेंटो मेंडिस और दोस्तों डब्ल्यू हसरंगा है, ये इनके चार मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉलर है। लेकिन कौन कंफर्म बॉलिंग करेगा, कितने ओवर कंप्लीट करेगा, ये कंफर्मेशन अभी तक नहीं आया है। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि दासुन शनाका, डब्ल्यू हसरंगा, उसके बाद दोस्तों मोहम्मद हसनैन और यहाँ पे दोस्तों देखा जाए सी डी सिल्वा, ये पूरे ओवर कंप्लीट कर सकते हैं। अदरवाइज सी गोमेज है, उसके बाद दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे आर मेंडिस है और मैथ्यूज है, तो ये शायद बॉलिंग करेंगे या नहीं करेंगे कंफर्मेशन नहीं है। तो मेरे हिसाब से चार मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉलर, बाकी जो बॉलर्स बचते हैं उनमें बाकी ओवर डिवाइड कर दी जा सकते हैं। वही दोस्तों बात करेंगे कोलंबो स्ट्राइकर के लास्ट के कुछ मैचेस का रिकॉर्ड आपके सामने अवेलेबल है। दोस्तों आप चाहे तो वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। वही दोस्तों बात करेंगे कैंडी फैल्कन की, तो यहाँ पे भी दोस्तों आप चाहे तो वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, सभी मैचेस का रिकॉर्ड आपके सामने अवेलेबल है।
अब दोस्तों बात करेंगे कौन किस नंबर बैटिंग करने के लिए आएगा, ये जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी की मदद से दोस्तों हमें स्मॉल लीग की टीम बनाने में और मेगा लीग की टीम बनाने में आसानी होती है। दोस्तों गुरबाज ओपन करते, चंडीमल ओपन करते, मोहम्मद हैरिस थर्ड नंबर पे आते, समर विक्रमा दोस्तों फिफ्थ नंबर बैटिंग करने के लिए आ सकते हैं। वही दोस्तों बात करेंगे बैटिंग सेक्शन की, एंड्रे फ्लेचर ओपन करते, ग्लेन फिलिप्स फोर्थ नंबर पे आते, कामिंडू मेंडिस जो कि मेरे हिसाब से सातवें या आठवें नंबर पे आ सकते हैं, वासिम मोहम्मद जो कि थर्ड नंबर पे, एंजेला परेरा दोस्तों ओपन करते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करेंगे, डब्ल्यू हसन का सिक्स नंबर पे, शादाब खान सेवन नंबर पे, एंजल मैथ्यूज फिफ्थ नंबर पे, शनाका फोर्थ नंबर पे आ रहे, वेले लगे एट नंबर पे, तीसरा परेरा सिक्स नंबर पे कंफर्मेशन नहीं है, इनको ऊपर में भी भेजा जा सकता है आज। आर मेंडिस आठवें नंबर पे दोस्तों सी डी सिल्वा नाइन्थ नंबर पे आ सकते हैं। बॉलिंग लाइनअप की बात करेंगे, किस टीम का बॉलिंग लाइनअप अच्छा है तो आप चेक करेंगे यहाँ पे कैलम कोलंबो स्ट्राइकर के पास, सीएस के पास पाथिराना है, बी फर्नांडो है और विजय सुंदरा, तीनों ही बॉलर अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। वही दोस्तों बात करेंगे कैंडी फैल्कन्स की, तो मोहम्मद हसनैन विकेट निकाले, गोमेज को विकेट नहीं मिल रहा है। तो कैंडी फैल्कन के पास बॉलिंग सेक्शन में सिर्फ एक बॉलर ऐसा है मोहम्मद हसनैन जो विकेट निकालने की क्षमता रखता है, विकेट निकाल सकता है। दोस्तों बात करेंगे ओपनिंग एंड डेथ बॉलर्स की, तो बी फर्नांडो, पाथिराना, पाथिराना फर्नांडो दोस्तों ओपनिंग एंड डेथ बॉलिंग कर सकते हैं कोलंबो स्ट्राइकर की तरफ से। कैंडी फैल्कन की बात करेंगे, डासुन शनाका, एंजल मैथ्यूज है, डासुन शनाका मोहम्मद हसनैन डेथ बॉलिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ जो हमारे भाई मेगा लीग प्ले करना चाहते हैं उनसे कहना चाहता हूँ, ये मेगा लीग के ट्रम्प प्लेयर होने वाले साथ मोहम्मद हैरिस है, समर विक्रमा, एंजेला परेरा, तीसरा परेरा, यहाँ पे आर मेंडिस है, सी डी सिल्वा और दोस्तों विजय सुंदरा, ये सात प्लेयर ऐसे हो गए जिनमें से दो से तीन प्लेयर हंड्रेड परसेंट आपको मेगा लीग की टीम में दिखने वाले हैं। वैसे भी दोस्तों मैं आपको मेगा लीग की छह टीम प्रोवाइड करता हूँ Telegram Channel पे, तो आपको Telegram Channel ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट है, लिंक आपको फर्स्ट comment मिलेगी। साथ ही साथ जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको इसी तरह से टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेगी, साथ ही साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिसकी मदद से आप मेगा लीग में अच्छा रैंक ला सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे captain vice captain small league के लिए, तो डब्ल्यू हसरंगा है, शादाब खान है, पाथिराना है, फ्लेचर दोस्तों दासुन शनाका बेस्ट ऑप्शन है। स्मॉल लीग में हमें ट्राई करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे गुरबाज है, मोहम्मद हैरिस है, ग्लेन फिलिप्स, वेलेलागी, एंजल मैथ्यूज, इन्हें आप ग्रैंड लीग या दोस्तों मेगा लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अब दोस्तों हम सीधा चलेंगे, सबसे पहले हमें करना है क्या, हमें स्मॉल लीग की टीम बनानी है। उसके बाद दोस्तों हम मेगा लीग की वन सी आर वाली टीम बनाने वाले हैं। और देखिए जब हम टीम बनाएंगे तब आपको लॉजिकली टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ, तो हम सीधा चलते सबसे पहले दोस्तों हमारी स्मॉल लीग की टीम बनाते हैं। सो दोस्तों जैसे कि सभी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, सबसे पहले दोस्तों हमें स्मॉल लीग की टीम बनानी है। उसके बाद दोस्तों मेगा लीग की वन सी आर वाली टीम बनाएंगे। गुरबाज, चंडीमल, मोहम्मद हैरिस, समर विक्रमा, हमारे पास चार ऑप्शन है। हमें गुरबाज को और चंडीमल को ट्राई करना चाहिए, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्शन हो गए क्योंकि दोनों का ही परफॉर्मेंस लास्ट के कुछ मैचेस में लंका प्रीमियर लीग में अच्छा रहा है। हम दोस्तों दोनों को ही ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों बात करेंगे मोहम्मद हैरिस, तो मोहम्मद हैरिस लास्ट मैच में 84 रन की पारी खेली है। उससे पहले आठ रन पे फ्लॉप हुए थे, फिर 25 रन और एक मैच में 56 रन की पारी खेल चुके हैं। अगर दोस्तों आप थोड़ा बहुत रिस्क लेना चाहते हो, दोस्तों अगर हम अपने टीम में रिस्क लेके क्लीन स्वीप करना चाहते हैं तो मोहम्मद हैरिस को ट्राई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर हम मोहम्मद हैरिस को ट्राई करेंगे तो हमें बहुत बड़ा रिस्क लेना पड़ेगा। दोस्तों किसी ऐसे प्लेयर को ट्राई करना पड़ेगा जो हमें ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट दे सकता है as a batting plus bowling से। तो देखिए दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे समर विक्रमा, तो हम समर विक्रमा को भी ड्रॉप करने वाले हैं क्योंकि हमारे पास इतने ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस है कि हम समर विक्रमा को पिक करके हमारी टीम खराब नहीं कर सकते। समर विक्रमा फिफ्थ नंबर पे आते हैं, पूरी तरह से गलत परफॉर्मेंस रहा है पूरे लंका प्रीमियर लीग में। मैं दोस्तों बात करेंगे बैटिंग सेक्शन की, तो यहाँ पे आप चेक करेंगे आपको पता चलेगा एंड्रे फ्लेचर का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है, ग्लेन फिलिप्स का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। कामिंडो मेंडिस की बात करेंगे, कामिंडो मेंडिस को हमने दोस्तों टीम में रखा था लास्ट मैच में और <clears throat> कामिंडो मेंडिस का सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा कम था। इस मैच में भी मुझे लगता है कामिंडो मेंडिस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए, सातवें नंबर पे आएंगे। लास्ट मैच में 51 रन की पारी खेली थी, विकेट नहीं मिला था, लेकिन उससे पहले 4 विकेट निकाले थे, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए। कामिंडो मेंडिस का सिलेक्शन देखिए 41% है, हम इनको ट्राई करें ना करें तो दोस्तों हम फिलहाल के लिए ड्रॉप करेंगे, क्योंकि अगर कामिंडो मेंडिस से अच्छा कोई प्लेयर दोस्तों हमें मिलता है तो हम उसे ही ट्राई करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन की दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पे डब्ल्यू असलंका है, शादाब खान है, एंजेलो मैथ्यूज और दोस्तों दासुन शनाका। इन चारों में से आपको किसी को भी ड्रॉप नहीं करना चाहिए। वेले लागे की दोस्तों बात करेंगे आठवें नंबर पे आएंगे, लेकिन मेरे हिसाब से वेले लागे आपको बैटिंग से पॉइंट नहीं दे पाएंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नीचे बैटिंग करने के लिए आते हैं, सिर्फ बॉलिंग से पॉइंट देंगे। लास्ट मैच में 2 विकेट निकाल चुके, उससे पहले भी दो दो विकेट निकाल चुके। स्पिनर है, स्पिनर को सपोर्ट मिलेगा और वेले लागे का फॉर्म काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो दोस्तों हम यहाँ पे वेले लागो को पिक करेंगे। अब देखिए हमारे पास दो ही ऑप्शन है, एक तो दोस्तों हम क्या कर सकते हैं पाथिराना और दोस्तों बी फर्नांडो दोनों को ट्राई कर सकते हैं, या दोस्तों पाथिराना को तो ड्रॉप नहीं करना है, लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे कामिंडो मेंडिस को पिक कर सकते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव इस पिच पे हो सकते हैं। मेरे हिसाब से दोस्तों बी फर्नांडो को पिक करना अच्छा होगा क्योंकि इनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और देखिए अगर हमने इस तरह से टीम बनाई स्मॉल लीग की तो इस टीम के चलने के चांसेस कितने, सिक्स सिक्सटी परसेंट है, साठ परसेंट चांसेस है कि ये टीम चल सकती है क्योंकि दोस्तों हमने रिस्क नहीं लिया। अगर दोस्तों हम रिस्क लेते बी फर्नांडो पे दोस्तों कामिंडो मेंडिस को पिक करते हैं तो कामिंडो मेंडिस इस मैच में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मैं आपको फिर से एक बार कामिंडो मेंडिस के बारे में बता देता हूँ, जो देखिए सातवें नंबर पर आते हैं। और कामिंडो मेंडिस की दोस्तों एक बात बता दूं कि इन्होंने 4 विकेट निकाल चुके हैं। आप कहेंगे भाई ये 4 विकेट कैसे निकाले बैटिंग सेक्शन में, तो देखिए ये बॉलिंग भी कर सकते हैं, 65 रन की बड़ी पारी खेल चुके हैं, 51 रन की पा, पा, बड़ी पारी खेल चुके हैं, सातवें नंबर पे आ सकते हैं। और अगर कामिंडो मेंडिस सातवें नंबर पे आठवें नंबर पे आते हैं और इनको प्रमोट नहीं किया जाता है तो मेरे हिसाब से दोस्तों हम बी फर्नांडो को पिक करेंगे। अदरवाइज दोस्तों हमारा रिस्क होगा Kamindu Mendis. Captain vice captain की बात करेंगे, शादाब खान को कैप्टन, वाइस कैप्टन डब्ल्यू हसरंगा को, या डब्ल्यू हसरंगा को कैप्टन, शादाब खान को हम वाइस कैप्टन दोस्तों बना सकते हैं। अब देखिए दोस्तों हमें करना क्या, हमें मेगा लीग की टीम बनानी है तो सबसे पहले हमें मेगा लीग के प्लेयर्स पता होनी चाहिए जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सभी प्लेयर्स को अनसेलेक्ट करेंगे दोस्तों, मेगा लीग के प्लेयर्स चूज करेंगे। मोहम्मद हैरिस, समर विक्रमा, हम दोनों को मेगा लीग में ट्राई कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे तो एंजेलो परेरा है। ऑलराउंडर सेक्शन की दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पे हम तीसरा परेरा, आर मेंडिस, सी डी सिल्वा को पिक कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन की दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पे मुझे एक ही नाम नजर आता है, सी विजय सुंदरा। सी गोमेस पे दोस्तों मैं इतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करता हूँ, मुझे नहीं लगता शायद ये विकेट निकालेंगे या दोस्तों ड्रीम टीमें दिखेंगे। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए मोहम्मद हसनैन का सिलेक्शन 27% है एंड एंड I think so कि मुझे लगता है कि मोहम्मद हसनैन का सिलेक्शन बढ़ते बढ़ते थर्टी फाइव परसेंट तक जा सकता है, इसलिए दोस्तों हम इनको ट्राई नहीं करेंगे। हमारे पास टोटल दोस्तों सात ऑप्शन है, सात में से कौन चलेगा कौन फ्लॉप होगा। मुझे कहीं ना कहीं दोस्तों आज भी यही लग रहा है कि मोहम्मद हैरिस अच्छा स्कोर कर सकते हैं। पिछले मैच में भी मैंने आपसे कहा था कि मोहम्मद हैरिस ड्रीम टीम में दिख सकते हैं। समर विक्रमा के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ, एंजेला पेरेरा के बारे में उतना ज़्यादा श्योर नहीं हूँ। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तीसरा परेरा के बारे में, मुझे थोड़ा बहुत ट्रस्ट नजर आ रहा है कि इस ये इस मैच में स्कोर कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे आर मेंडिस, तो ये आठवें नंबर पे आते हैं, बॉलिंग करने के चांसेस है। सी डी सिल्वा की दोस्तों बात करेंगे, ये अगर नाइन्थ नंबर पे आते तो शायद इतने ज़्यादा इफेक्टिव ना हो। विजय सुंदरा, लेकिन दोस्तों बात करेंगे आर मेंडिस। अब मुझे क्या लगता है दोस्तों इस मैच में मोहम्मद हैरिस है, टी परेरा दोस्तों आर मेंडिस से तीनों चलेंगे। लेकिन आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जो भी मैंने आपको सात प्लेयर बताए मेगा लीग के, तो इन्हीं में से सात में से आपको कोई ना कोई प्लेयर मेगा लीग में दिखेगा। तो सातों में से आपको प्लेयर ट्राई करना है, बाकी किसी प्लेयर को ट्राई नहीं करना चाहिए। हमेशा एक चीज़ याद रखना कि जो भी आप आठ प्लेयर या दोस्तों नौ प्लेयर, जैसे कि मान लीजिए कि आपको रेशियो नहीं पता होगा, हमारे मेगा लीग का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है, हमारा मेगा लीग का वीडियो जो हमने बनाया था तकरीबन दो वीक पहले, वो आप चेक कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा यूट्यूब चैनल की हमारी प्लेलिस्ट में। तो देखिए रेशियो क्या होता है, रेशियो होता है दोस्तों एट थ्री का, मतलब आठ प्लेयर वो जो हंड्रेड परसेंट चलेंगे, तीन प्लेयर रिस्क। या दोस्तों होता है यहाँ पे रेशियो सेवन फोर का, या सात प्लेयर हंड्रेड परसेंट चलेंगे, चार प्लेयर रिस्की हो गए। या दोस्तों यहाँ पे होता है नाइन टू का। नाइन टू का रेशियो कोई यूज़ नहीं करता है, बहुत ही कम लोग यूज़ करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मेगा लीग में एट थ्री का रेशियो आपको देखते हैं, दिखता है। तो दोस्तों हम यहाँ पे मेगा लीग की टीम बनाएंगे और दोस्तों हमारा रेशियो होगा एट थ्री का इस मैच के लिए, और हर मैच के लिए रेशियो अलग होता है। वुमन के मैचेस में नाइन टू का रेशियो होता है। अब देखिए दोस्तों हमें उन आठ प्लेयर्स को लेना है जो हंड्रेड परसेंट चलेंगे, जिनमें से दोस्तों कोई भी प्लेयर बिल्कुल भी फ्लॉप नहीं होना चाहिए। अब मेरी सोच अलग हो सकती है, आपकी सोच अलग हो सकती है। मुझे दोस्तों लगता है इस मैच में गुरबाज चंडीमल दोनों चल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है एंड्रे फ्लेचर, कामिंडू मेंडिस नहीं, ग्लेन फिलिप्स चलेंगे। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है डब्ल्यू हसंगा, शादाब खान और यहाँ पे दासुन शनाका चलेंगे। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है पैथिराना चलेंगे। हमारे पास दोस्तों ये आठ प्लेयर ऐसे जो हंड्रेड परसेंट चलेंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। अब अगर ये हंड्रेड परसेंट चलेंगे तो कोई ना कोई प्लेयर तो फ्लॉप होगा ना। हमें तीन रिस्क तीन रिस्क लेना है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले मुझे दोस्तों यहाँ पे लग रहा है कि कामिंडू मेंडिस है दोस्तों मोहम्मद वासिम, ये इतना ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे जितना पॉइंट दोस्तों हमें यहाँ पे मोहम्मद हैरिस दे सकते हैं। तो मोहम्मद हैरिस को पिक करने वाले हैं। हमने दोस्तों बड़े बड़े रिस्क लेना ही है, क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पे एंजेला परेरा को भी ड्रॉप किया है। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है कि इस मैच में एंजेला मैथ्यूज या दोस्तों वेले लगे ये चलेंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये नहीं चलेंगे, हंड्रेड परसेंट चल सकते, पॉइंट दे सकते, लेकिन हमें उन प्लेयर्स को टीम में रखना है जो दोस्तों ड्रीम टीम में पॉइंट दे सके। देखिए ड्रीम टीम का मतलब क्या होता है कि वो प्लेयर जो ड्रीम टीम में दिखे, ठीक है ना। अगर मैं इस प्लेयर को एंजेला मैथ्यूज को हर टीम में ट्राई करूंगा और ये फ्लॉप हो गए तो, तो हर टीम में तो ट्राई नहीं करना है ना, किसी टीम में हम ट्राई कर सकते हैं। देखिए उसके बाद दोस्तों हमने वेले लागे पे रिस्क लिया और दोस्तों यहाँ पे हमने तीसरा परेरा को पिक किया, क्योंकि मुझे दोस्तों लगता है तीसरा परेरा इस मैच में इंपॉर्टेंट हो गए। बॉलिंग सेक्शन की बात करेंगे, बी फर्नांडो को और मोहम्मद हसनैन को ड्रॉप करके हम विजय संद्रा को पिक कर सकते हैं, या दोस्तों हम मोहम्मद हसनैन को ट्राई कर सकते हैं। बट बॉलिंग सेक्शन से रिस्क लेने से अच्छा हम क्या करेंगे दोस्तों, आर मेंडिस को या दोस्तों यहाँ पे सीडी सिल्वा को पिक कर सकते हैं, जो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अगर दोस्तों हम दो ही प्लेयर पे रिस्क ले तो दो प्लेयर हमारे पास आ चुके हैं, जैसे कि हम मोहम्मद हैरिस पे और दोस्तों तीसरा परेरा पे रिस्क लिया है। अब दोस्तों अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो और किसी प्लेयर को सेफली लेना चाहते हो तो आप दोस्तों आर मेंडिस को ट्राई कर सकते हो, जो मेरे हिसाब से इस मैच में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो सकते हैं। दोस्तों हमारा तीसरा रिस्क होने वाला है। तो देखिए इस तरह से हमने ये फर्स्ट टीम बनाई है। मेगा लीग की फर्स्ट टीम आपकी काफ़ी ज़्यादा रिस्की होनी चाहिए। यहाँ पे दोस्तों आप चेक करेंगे ये एक, ये दो और दोस्तों ये तीन प्लेयर ऐसे जो रिस्की है, बाकी सभी प्लेयर का सिलेक्शन अच्छा है जो सेफ है। अब जब हम सेकंड टीम बनाएंगे दोस्तों हमें पता चला कि यहाँ पे जो है कैंडी फैल्कन की टीम पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है, तो हम टीम कुछ अलग बनाएंगे क्योंकि बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा, तो हम बॉलर्स के फेवर में टीम बनाएंगे। सेकंड टीम जब आप बनाओगे तो आपको ये समझना पड़ेगा कि सभी आपको प्लेयर्स को अनसेलेक्ट करना पड़ेगा। और देखिए हमारे पास ये नौ प्लेयर फिर से वही हो गए जो हंड्रेड परसेंट चलेंगे। अब हमें करना है क्या, मान लीजिए कैंडी फैल्कन की टीम पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है तो हम दोस्तों मोहम्मद हसनैन को पिक करेंगे क्योंकि मुझे लगता है कैंडी फैल्कन का बॉलिंग लाइनअप अच्छा है, तो मोहम्मद हसनैन को पिक किया। डब्ल्यू हसन का शनाका हमारी टीम में होने वाले जो दोस्तों बॉलिंग करेंगे विकेट निकालेंगे। वही दोस्तों बात करेंगे हम किसी और प्लेयर को भी ट्राई कर सकते हैं, जैसे कैंडी फैल्कन की तरफ से दोस्तों मैथ्यूज मुझे लगता है कि इस मैच में बॉलिंग करेंगे, कंफर्मेशन ये फिर से एक बार चेक कर देता हूँ। देखिए जब भी हम मेगा लीग की टीम बनाते हैं ना, पूरी तरह से लॉजिकली बनानी है, तो मैथ्यूज फोर्थ फिफ्थ नंबर पे आते हैं। लास्ट मैच बॉलिंग की, उससे पहले बॉलिंग नहीं की, तो हम मैथ्यूज को ड्रॉप करेंगे क्योंकि बॉलिंग करेंगे कंफर्मेशन नहीं है। उसके बाद दोस्तों हम रमेश मेंडिस को पिक कर सकते हैं दोस्तों, सीडी सिल्वा, तो इन दोनों में से किसी को हम ट्राई कर सकते हैं, बट I think हम रमेश मेंडिस को फिर से एक बार ट्राई कर सकते हैं क्योंकि मुझे लगता है कि ये इनको ट्राई करने के बाद जो होगा वो बॉलिंग लाइनअप स्ट्रांग होगा। एक दो तीन और दोस्तों ये चार बॉलर हो सकते हैं, ठीक है, ये हमारी सोच है। अब यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे, बैटिंग सेक्शन से किसी प्लेयर पे रिस्क लेना है तो हम दोस्तों कामिंडो मेंडिस, डब्ल्यू वासिम मोहम्मद को ड्रॉप करके दोस्तों हम यहाँ पे एंजेला परेरा को ले सकते हैं। एंजेला परेरा मेरे हिसाब से इफेक्टिव कब हो सकते हैं, जब दोस्तों मुझे लगता है कि इनको बैटिंग करने का मौका मिले और दोस्तों इन्होंने 34 रन की 41 रन की पारी खेली है, तो यहाँ पे सीएस की टीम अगर बैटिंग करती है और दोस्तों बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है तो ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमने क्या किया है, आप चेक करेंगे तो आर मेंडिस पे रिस्क लिया है, मोहम्मद हसनैन को पिक किया दोस्तों एंजेला परेरा को। इसी तरह से दोस्तों आपको रिस्क लेना है और आपको ये पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग रिस्क लेना है। और दोस्तों ये बताना चाहता हूँ कि मेगा लीग की छः टीम आपको कहाँ पे मिलती है, Telegram Channel पे। Telegram Channel की लिंक आपको हमेशा की तरह फर्स्ट comment मिलती है। मिलता है एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys.